हेलो वेलकम बैक. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आपका ये चैप्टर operators इन जावा के multiple choice question. तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको देखते हैं, समझते हैं कि इनके आंसर क्या होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, if A equal to eight and B equal to four then the value of A mod equal to B is. देखो भैया, ये जो यहाँ पर यूज़ हुआ है इसको हम बोलते हैं short hand operator. Short hand, ठीक है, शॉर्ट हैंड ऑपरेटर पांच तरीके के होते हैं। मैंने इन पे एक शॉर्ट बना रखा है, शॉर्ट हैंड पे एक शॉर्ट बना रखा है, उसमें मैंने सब समझा रखा है। तो एक मिनट की वीडियो देख लेना भैया, डिटेल में समझ में आ जाएगा क्या होते हैं, ठीक है। तो A mod equal to B को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, A equal to A mod B, एक ही बात है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये होता है कि ए की वैल्यू को बी से मॉड करो, मतलब ए को, ए क्या है आठ है ना, आठ मॉड चार, क्योंकि बी की वैल्यू है चार, ऐसा कुछ बना, A equal to eight modulus four. अब एट को अगर फोर से मॉड करें तो ये हमें देगा क्या, मतलब आंसर में क्या आएगा। तो भैया जो रिमाइंडर होता है वो लिखते हैं। तो आठ को तुम चार से डिवाइड करो तो रिमाइंडर कितना बचता है, फोर टू ज़ा एट, तो कितना आ रहा है रिमाइंडर, ज़ीरो। तो ये हमें देता है रिमाइंडर, तो रिमाइंडर कितने, ज़ीरो, याद रखना, ठीक है। ये रिमाइंडर देता है और ये डिवाइड वाला हमें क्वोशंट देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। An operator taking only single operand for its operation is called. एक ऑपरेटर जो एक सिंगल ऑपरेंड को लेता है, ऑपरेंड क्या होता है वो देख लेते हैं। जैसे मैंने लिखा ए प्लस बी, तो ए प्लस बी में एक ऑपरेंड ए हो गया, एक बी हो गया, मतलब ये प्लस वाला दो ऑपरेंड लेता है, दो मतलब बाइनरी, ठीक है, ऐसे याद रखना। तो टर्नरी का मतलब होता है तीन ऑपरेंड पे काम करेगा, यूनरी मतलब सिंगल ऑपरेंड पे काम करेगा। तो उसने बोला operator taking only single operand, तो भैया यूनरी हो गया इसका आंसर, ठीक है, समझ रहे हो। अब आगे बढ़ते हैं। अगला है which of the following is not a binary operator. Binary मतलब जो दो ऑपरेंड पे काम करता है, जैसे A plus B, A minus B, ऐसी और भी होते हैं। तो यहाँ पर बोला कौन सा है नॉट अ बाइनरी ऑपरेटर, जो बाइनरी नहीं है। अब जैसे इक्वल टू इक्वल टू है, ये क्या करता है, दो चीज़ों की वैल्यू चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। तो भैया ये तो बाइनरी होगा ना, जब दो की वैल्यू चेक करेगा, एक लेफ्ट हैंड साइड वाले की, एक राइट हैंड साइड वाले की, कि क्या वो इक्वल है या नहीं है, ये कंपेरिजन करने के लिए होता है, असल में कंपेरिजन ऑपरेटर है। तो दो को कंपेयर करेगा ना यार, अकेले को कैसे कंपेयर करेंगे, तो ये तो हट गया ऑप्शन में से, सी तो गया। अब आते हैं इस पर आ जाते हैं ज़रा ए पर। तो ए में बोला है एंड, अब एंड ये वाला एंड का मतलब ये है, ये वाला एंड ऑपरेटर, तो ये भी दो को हम कंपेयर करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, दो पे काम करता है ये, इधर वाला भी ट्रू होगा, लेफ्ट साइड वाला, राइट वाला साइड वाला भी ट्रू होगा, तो आंसर ट्रू होगा। तो ये भी दो पे काम करेगा एंड। अब एंड दो पे ही करेंगे ना यार, एंड जैसे इंग्लिश में करते हैं दो स्टेटमेंट के जोड़ते हैं तो एंड लगाते हैं, तो वैसे ये एंड दो पे करता है काम। अभी मॉडुलस, अभी ऊपर हमने मॉडुलस वाला अभी यूज़ करा यहाँ, तो भैया मॉडुलस में दो चाहिए हुए हैं ना, एक इधर चाहिए था, एक एक इधर, तो दो ऑपरेंड पे काम करा इसने, तो मॉडुलस भी दो पे करता है। ये है ये वाला डी, ये है नॉट ऑपरेटर। तो नॉट क्या है, ये सिंगल पे काम करता है, सिंगल ऑपरेंड पे, ठीक है, उसकी वैल्यू को उल्टा कर देगा, ट्रू होगी फॉल्स, फॉल्स को ट्रू, मतलब ये है यूनरी ऑपरेटर। तो याद रहेगा, ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखना। तो ये है यूनरी ऑपरेटर, या हम कह सकते हैं which of the following is not a binary operator, तो भाई डी वाला नहीं है बाइनरी, बाकी सारे हैं बाइनरी। आगे बढ़ते हैं, which of the following is not a valid operator in Java. Java में इनमें से कौन सा ऐसा है जो वैलिड नहीं है, तो लेस देन इक्वल टू भाई ये भी ठीक है, नॉट इक्वल टू ये भी ठीक है, इक्वल टू इक्वल टू ये कंपैरिजन ऑपरेटर है, ये भी ठीक है। अब ये कौन सा है भाई, ये ती ऐसा तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं, तो ये वाला वैलिड नहीं है, बी वाला। आगे बढ़ते हैं, the statement I equal to I plus one is equivalent to, तो देखो इसके चार ऑप्शन हमें दे रखे हैं, I plus plus, plus plus I, I plus equal to one और ऑल ऑफ these. अब ध्यान से यहाँ पर देखो, एक चीज़ तो हमें ये पता है कि I equal to I plus one को मैं ऐसे तो लिख सकता हूँ, ये शॉर्ट हैंड ऑपरेटर का यूज़ कर रखा है यहाँ पर, बात वही है I equal to I plus one, तो बी वाला तो हो गया। अब आई प्लस प्लस का मतलब क्या होता है, इस आई की वैल्यू को एक से इंक्रीमेंट करो, और यहाँ पर भी क्या हो रहा है, आई की वैल्यू एक से इंक्रीमेंट होने के बाद वापस आई में घुस रही है, मतलब वापस आई की वैल्यू अपडेट हो जा रही है एक से इंक्रीमेंट होने के बाद। और यहाँ पर भी हम वही कर रहे हैं, आई प्लस प्लस, बस यहाँ पर हमने पोस्ट इंक्रीमेंट का यूज़ किया है, करेगा काम वही, आई की वैल्यू को एक से बढ़ा देगा। प्लस प्लस आई का काम भी वही होता है, ये भी आई की वैल्यू को एक से बढ़ाएगा। मतलब ये वाला जो ऊपर स्टेटमेंट लिखा है, ये वाला हम जैसे ए में लिखा है ऐसे भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, हम जैसे सी में लिखा है ऑप्शन ऐसे भी इसका यूज़ कर सकते हैं, बी में तो हमने शॉर्ट हैंड ऑपरेटर का यूज़ करा तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है ऑल ऑफ these, ठीक है, समझ रहे हो। For x equal to five the statement sum equal to ये इवेल्युएट्स टू। अब समझ लो यार इसका मतलब क्या होता है, for x equal to five, अगर एक्स की वैल्यू पाँच है तो ये हमें क्या आंसर देगा, तो अगर एक्स की वैल्यू भैया पाँच है ना, तो देख लेते क्या देगा। तो इसका आंसर ऐसे है, सम इक्वल टू क्या, प्लस प्लस एक्स। तो प्लस प्लस एक्स का मतलब ये होता है भैया पहले एक से वैल्यू बढ़ा दो तब एक्स में डालो। तो एक्स की वैल्यू कितनी थी, पाँच, तो ये हो रहा है प्री इंक्रीमेंट, पहले हो रही है इंक्रीमेंट। एक्स की वैल्यू है पाँच, एक से अगर बढ़ जाएगी तो हो जाएगी छः, तो यहाँ पर आया छः, तो सम इक्वल टू एक बढ़ गई वैल्यू पाँच तो छः बन गई, और एक्स में घुस गई तो यहाँ आया छः प्लस एट, तो भैया एट में छः जोड़ के देख लो कितना होता है, फोर्टीन होता है। तो आंसर इसका सही है वो क्या है, सम इक्वल टू फोर्टीन, ठीक है। कमेंट करके बता देना समझ में आ गया। Assuming x equal to one with the following code snippet, which one of the following is true. ठीक है जी, एक्स की वैल्यू वन है तो बताओ नीचे चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। Int y equal to minus minus x, पहले एक्स की वैल्यू को एक से कम कर दिया तब एक्स में हमने डाला, तो एक्स की वैल्यू वन थी तो पहले कम हो गई मतलब ज़ीरो हुई, उसके बाद उसमें घुसी। माइनस माइनस एक्स का मतलब होता है प्री डिक्रीमेंट, पहले डिक्रीमेंट करेंगे फिर डालेंगे वैल्यू। तो वन से एक कम कर दी, ज़ीरो हो गई, फिर एक्स में डाली तो एक्स में गया ज़ीरो, ठीक है, एक्स में क्या गया ज़ीरो, वो वैल्यू हम वाई में असाइन कर रहे हैं तो मतलब वाई की वैल्यू तो ज़ीरो होगी, इतना तो हम समझ समझ में आया हमारे। लेकिन एक्स की वैल्यू क्या होगी, अभी बताया माइनस माइनस एक्स का मतलब यही होता है कि, कि वैल्यू को पहले कम करेंगे फिर वापस उसी वेरिएबल में डालेंगे। तो भाई यहाँ एक्स की वैल्यू भी चेंज हो रही है, तो माइनस माइनस एक्स किया तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो गई थी, वो वापस एक्स में तो गई गई, और लेकिन क्योंकि उस वैल्यू को वाई में भी असाइन करना है तो वाई में भी वही गया, तो एक्स भी ज़ीरो और वाई भी ज़ीरो।
तो एक्स भी ज़ीरो वाई भी ज़ीरो, आंसर है इसका बी। नीचे बढ़ते हैं, आठवां question, the statement one greater than zero and one less than zero evaluates to. देखो भाई जो ये क्वेश्चन होते हैं ना तुम्हारा बेसिक चेक करने के लिए दिए रहते हैं, ठीक है। तो इस इन क्वेश्चन को करके ये फ़ायदा रहता है तुम्हें कि एक तो आइडिया मिल जाएगा कैसे पेपर में आएंगे, दूसरा तुम्हारे बेसिक भी क्लियर हो जाएंगे, तो बहुत फ़ायदा है ये क्वेश्चन करके, तो इनको कर लिया करो एमसीक्यू को, इसलिए तो मैं तुम्हारे लेकर के आ रहा हूँ। तो वन ग्रेटर देन ज़ीरो, क्या ये सही है? वन ग्रेटर देन ज़ीरो होता है, बिल्कुल होता है, तो ये तो हो गया ट्रू, तो ये बात हो गई ट्रू। बीच में है एंड ऑपरेटर, फिर यहाँ बोला है वन लेस देन ज़ीरो, क्या वन लेस देन ज़ीरो होता है? ये तो फॉल्स है भाई, वन कहाँ से हो गया लेस देन, तो फॉल्स है। तो एक में हो रहा था ट्रू और एक में हो रही है फॉल्स, जो एक कंडीशन बन रही है फॉल्स बन रही है। अब बीच में इनके एंड ऑपरेटर लगा है, तो भाई अगर कोई भी एक फॉल्स आ जाती है, जब हम एंड ऑपरेटर का यूज़ करते हैं उसके अगल बगल में कोई भी फॉल्स हो गई एक भी कंडीशन, तो आंसर हमें जो फाइनली मिलेगा वो फॉल्स मिलता है। तो इसका आंसर जो हमें मिलेगा वो क्या होगा, इसका आंसर इवेल्युएट क्या करेगा, इवेल्युएट टू, तो इसका सही आंसर है सी फॉल्स। अब यहाँ पर कई बच्चे गलती ये कर देते हैं, वो सोचते हैं कि फॉल्स को हम जीरो से भी तो डिनोट कर देते हैं, तो जीरो में टिक मार दो। देखो भाई इसका आंसर जीरो का मतलब वैसे हम फॉल्स बोलते हैं कई बार, लेकिन जो असल में वैल्यू देता है ना लौटा के, वो फॉल्स ही देगा। तुम चाहे इसका प्रोग्राम बना के देख लो, कुछ इस प्रकार के लाइन प्रिंट करवा के देखना system dot out dot print L N के अंदर यूज़ करके, तो वो रिटर्न तुम्हें फॉल्स ही करेगा, तुम्हें आउटपुट में फॉल्स लिखा हुआ ही दिखेगा, ठीक है। तो जीरो या वन में इनमें टिक मत मारना गलती से भी, ये तुम्हें फॉल्स ही लौटा के देता है, बुलियन वैल्यू देता है लौटा करके असल में। तो बुलियन वैल्यू या तो फॉल्स होती है या फिर ट्रू होती है। ऐसे ही नब्बे में आते हैं तो बोला था स्टेटमेंट ये इवेल्युएट्स ट्रू। अब देखो ये बीच में जिसका यूज़ करा है इसको बोलते हैं लॉजिकल और, लॉजिकल लॉजिकल और कैपिटल और, और यहाँ पर लॉजिकल एंड था ये, ठीक है। एंड मतलब दोनों सही हो, और हिंदी में बोले तो और, ठीक है, और, जबकि लॉजिकल और मतलब या तो ये वाला सही हो जाए या फिर ये वाला सही हो जाए, मतलब कोई भी सही हो जाए तो ट्रू हो जाए, या दोनों ही सही हो जाए तो, तो फिर बहुत ही बढ़िया हो गया, मतलब कोई भी एक ट्रू होनी चाहिए, उसको उससे मतलब नहीं कि दोनों हैं या नहीं है, कोई भी एक हो जाए। तो वन ग्रेटर देन ज़ीरो, क्या वन ग्रेटर देन ज़ीरो होता है? तो भैया पहले तो ट्रू होगी, फिर और लॉजिकल और ऑपरेटर, फिर वन लेस देन ज़ीरो, क्या वन लेस देन ज़ीरो होता है? तो ये तो फॉल्स है, वन कहाँ से छोटा हो गया भाई ज़ीरो से, तो ये तो होगी फॉल्स है। लेकिन ट्रू फॉल्स तो बीच में है लॉजिकल और, तो कोई भी एक ट्रू होगी तो अल्टीमेटली आंसर ट्रू ही मिलता है, मतलब दोनों का जो आंसर हमें फाइनली मिलेगा वो ट्रू ही मिलेगा, क्योंकि एक भी ट्रू हो गई तो ट्रू है, तो आंसर हमारा क्या है, ट्रू होगा। मैंने यहाँ पर कैपिटल दिखा दिया गलती से, लेकिन होता है पूरा स्मॉल में, जो ये वैल्यू बुलियन वाली रिटर्न करता है, तो ट्रू का टी भी स्मॉल होगा, और कभी अगर फॉल्स रिटर्न करेगा तो उसका एफ भी स्मॉल होगा। तो आंसर वैसे इसका क्या है, ट्रू, ठीक है। अब दसवें पे आते हैं, the statement one, ये वाला देखो भाई यहाँ पर जिसका यूज़ हो रहा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तुम्हारा यहाँ पर कंडीशनल ऑपरेटर का यूज़ हो रहा है, जो एक हमारा टर्नरी ऑपरेटर भी होता है। टर्नरी मतलब टर है टर्नरी, मतलब तीन ऑपरेंड पे काम करेगा भाई, ठीक है। दिख रहा है तीन ऑपरेंड, एक तो ये हो गया यहाँ से यहाँ तक, दूसरा ये वाला हो गया जो क्वेश्चन मार्क के बाद है, तीसरा ये वाला है जो कॉलन के बाद है। अब इसका मतलब क्या होता है वो समझते हैं ना, नाम तो पता चलेगा अभी कंडीशनल ऑपरेटर पे मतलब क्या है इसका वो देखते हैं। तो देखो जो ये कंडीशनल ऑपरेटर होता है इसमें ये होता है जो क्वेश्चन मार्क से पहले दिया रहता है ये, इसको हम बोलते हैं बुलियन एक्सप्रेशन, क्योंकि जो ये चीज़ होती है ये या तो ट्रू लौटा करके देगी या फिर फॉल्स। अगर इसने ट्रू दे दिया तो ठीक क्वेश्चन मार्क के पीछे जो हमने लिखा है जिसको हम बोलते हैं एक्सप्रेशन वन, पहला एक्सप्रेशन, अब उसकी वैल्यू चाहे जो भी हो वो प्रिंट हो जाएगी। लेकिन अगर इसने फॉल्स दिया तो एक्सप्रेशन टू जो कॉलन के पीछे है वो वाला प्रिंट हो जाएगा। मतलब अगर ये वैल्यू ट्रू है जो यहाँ पर ये लिखा है ये क्या ट्रू है, अगर ट्रू होती है मान लो तो वन प्रिंट होगा, अगर ये बात फॉल्स होती है तो ज़ीरो प्रिंट होगा। आ रही बात समझ में? अब देख लेते हैं ये बात ट्रू है कि फॉल्स है। तो one equal to equal to one, क्या वन वन के बराबर है? तो बिल्कुल ये ट्रू है। तो ट्रू है तो क्वेश्चन मार्क के ठीक पीछे वाली वैल्यू प्रिंट हो जाएगी जो क्या है वन, तो अब वन प्रिंट होगा, ठीक है। अब वन की जगह कुछ भी लिखा होता तो वो प्रिंट हो जाता है। ऐसी कॉलन के बाद जो भी कुछ भी लिखा हो, अगर ये एक्सप्रेशन फॉल्स हो जाता है तो जो कॉलन के बाद तुमने लिखा है ये वाली चीज़ वो प्रिंट हो जाती है। तो फॉल्स में सबसे आखिरी वाली वैल्यू प्रिंट होगी और ट्रू हो गया तो क्वेश्चन मार्क के पीछे वाली वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। ये है। तो इसमें तीन ऑपरेंट का यूज़ होता है, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये वाला। नीचे आते हैं तो एक्सप्रेशन गिव्स द आउटपुट. भैया सत्रह को चार से अगर मॉड करेंगे तो क्या आउटपुट मिलेगा? भैया मॉडुलस ऑपरेटर ये देता है हमें, क्या देता है? रिमाइंडर देता है। तो चार से सत्रह को डिवाइड कर लो, रिमाइंडर कितना बचता है? फोर फोर दा सिक्सटीन, कितना बचा? एक बच गया, तो आंसर है डी। ये तो ऐसे कर लोगे। Consider the following code snippet. यहाँ फ्लोट टाइप का एक एक्स नाम का वेरिएबल है जिसमें 8.25 वैल्यू डाली है। पीछे कैपिटल एफ का मतलब ये होता है कि हम इसे ज़बरदस्ती बता रहे हैं कि भैया ये फ्लोट टाइप की वैल्यू है, तो यहाँ पर स्मॉल एफ का भी यूज़ कर सकते हैं। एक वाई नाम का वेरिएबल बनाया है इंट टाइप का, तो क्या करा है वाई में ये करा है, यहाँ पर हमने टाइप कास्टिंग कर दी, मतलब एक्स को हमने इंटीजर में टाइप कास्ट करा। तो अगर किसी, और ये हम ज़बरदस्ती कर रहे हैं, एक्सप्लिसिटली कर रहे हैं, आगे हमने इस तरीके से लिखा है तो ये मतलब हम एक्सप्लिसिटली टाइप कास्ट कर रहे हैं, अपने आप नहीं हो रहा है, हम करवा रहे हैं। तो एक्स को हमने इंटीजर में टाइप कास्ट करवाया, तो एक्स में था 8.25, तो इंटीजर में हमें पता है पॉइंट वाली वैल्यू नहीं होती, तो पीछे का पॉइंट वाला हिस्सा कट जाएगा, तो 8 ही रहा, पॉइंट टू फाइव गया। तो float x equal to eight point two five, तो एक्स में तो यही था, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, ये एक्स यहाँ पर जो था 8.25 था, लेकिन उसे इंटीजर में जैसे हमने यहाँ पर कन्वर्ट करा तो उसका 0.25 गायब हो गया, वो 8 बना के वाई में घुस गया, ठीक है।
जैसे ही यहाँ पर था 8.25, वो इंटीजर में कन्वर्ट हुआ पहले तो 8 बना और y में चला गया, तो y की वैल्यू क्या हुई 8। लेकिन हमने जो ये x में अभी करा यहाँ पर ज़बरदस्ती टाइप कन्वर्जन x का करा, तो वो सिर्फ y में डालते वक्त करा ना, x की ओरिजिनल वैल्यू में चेंज नहीं आया। देखो बात समझ रहे हो, अगर जैसे मैं y equal to x लिखता हूँ तो x की वैल्यू y में घुस जाती है, भाई x की वैल्यू में तो कोई चेंज नहीं आता, वो तो जो भी है वो y में चली जाएगी। तो वैसे यहाँ पर y equal to सीधा x करने के बजाय हम इंट x कर रहे हैं, तो x की जो भी वैल्यू है, x की वैल्यू क्या है 8.25 है ना, तो वो वैसी रही x में, लेकिन y में जाने से पहले क्या हो गया, उसका क्या हो गया, कटिंग छटिंग हो गई, वो इंटीजर बन गई, तो उसका 8 ही रहा, पीछे का पॉइंट वाला हिस्सा गायब हो गया, तो 8 गया y के अंदर, लेकिन x की ओरिजिनल वैल्यू में कोई चेंज नहीं आया भाई, x में जो है वही रहेगा, तो x की वैल्यू क्या है 8.25, तो वो वही रहेगी। तो बोला है कि क्या है आंसर, x की वैल्यू है 8.25 और y की वैल्यू है 8, क्योंकि वो कट छट के पॉइंट वाला हिस्सा गिरा करके गई y में। सही आंसर है ए वाला, ठीक है। ठीक है भाई, यहाँ तक समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं थर्टींथ वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो थर्टींथ क्वेश्चन में बोला है the expression thirteen divided by three gives the output. अब देखो भाई, 13 को 3 से तुम डिवाइड कर रहे हो तो ये हमें क्वोशंट देता है, तो क्वोशंट क्या आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और बस बस थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, उसके बाद तो बड़ा हो जाएगा। तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व करा तो क्वोशंट आ रहा है 4, तो इसका सही आंसर है 4। याद रखना ये दोनों इंटीजर हैं, 13 भी 3 भी, तो इसका जो क्वोशंट होगा वो इंटीजर वाला होगा, पॉइंट में नहीं आता। तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व तक हुआ, उसके बाद एक बचा रिमाइंडर, लेकिन हमें पता है ये डिवाइड वाला ऑपरेटर हमें क्वोशंट देता है, तो इसलिए इसका आंसर है 4। अगर यहाँ पर इस डिवाइड वाले की जगह इसका यूज़ करा होता तो हमें रिमाइंडर लिखना पड़ता, जो क्या होता, क्या होता है 1 होता है यार, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो गया तो थर्टीन में ट्वेल्व माइनस करो 1 हो गया ना, तो इसलिए पता होना चाहिए तुम्हें दोनों के बीच का अंतर। अब हज़ार बार बोल दिया मैंने, अब तो पता ही हो ही जाएगा ना, जिसे नहीं भी पता होगा। हम यहाँ बोले द स्टेटमेंट ये गिव्स द आउटपुट, ये स्टेटमेंट क्या आउटपुट देगा, तो मैं पता है प्रिंट एल प्रिंट करता है। अब भैया प्रिंट किस तरीके से कर रहा है वो यहाँ देख लेते हैं ज़रा। लिखा है 6, तो 6 एक स्ट्रिंग है, तो भाई पहले आउटपुट में 6 तो वैसे ही लिखा आ जाएगा, तो 6 लिखा आ गया, इतना तो हमें पता है। तो कौन से दो ऑप्शन है जिन्हें बाहर फेंक सकते हैं, सी वाला गया और डी वाला भी गया। अब कंपटीशन इन दो के बीच में, ए और बी के बीच में, चलो ठीक है। अब देखो मैंने तुम्हें हज़ार बार बता रखा है जब मैंने प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन कराए हैं, जैसे ये 6 लिखा है और इसके पीछे हम क्या कर रहे हैं, प्लस करके 3 को ऐड कर रहे हैं ना, तो याद रखना जब भी हम कुछ ऐसा करते हैं, कभी किसी स्ट्रिंग में कोई चीज़ प्लस ऑपरेटर का यूज़ करके लगाते हैं, तो वो इसको भी पीछे वाले को पहले स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता है, तब क्योंकि प्लस ऑपरेटर ना कॉन्कैटिनेट करता है, कॉन्कैटिनेट करना मतलब किसी चीज़ को किसी के पीछे जोड़ना। तो स्ट्रिंग में होता ही हुआ है, जब तुम स्ट्रिंग के पीछे प्लस ऑपरेटर का यूज़ करके किसी और चीज़ को कॉन्कैटिनेट करते हो तो पहले वो उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता है, तो ये 3 एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट होगी होगी, ठीक है, होगी 3 ही है, दिखेगी 3 लेकिन स्ट्रिंग बन गई है, और प्लस ऑपरेटर स्ट्रिंग को जोड़ देता है, तो 6 के पीछे ये 3 वैसा का वैसा ही जुड़ जाएगा, तो 6 के पीछे अब एक लग जाएगा 3।
ठीक है। उसके बाद फिर से प्लस ऑपरेटर है, वो कॉन्केटिनेट करने से पहले इसको पहले स्ट्रिंग में कन्वर्ट करेगा, तो ये थ्री भी स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गया और पीछे लग जाएगा, तो सिक्स थ्री थ्री इसका सही आंसर है। तो इसका सही आंसर क्या है, ए। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही बताया तुमने, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवें क्वेश्चन पे आते हैं। तो पंद्रह वाला क्वेश्चन है, the expression four plus eight mod two gives the output. देखो भैया याद रखना, प्लस और मॉडुलस के बीच में अगर बात करें, जैसे बॉडमास होता है ना, bracket of division multiplication addition subtraction होता है ना, तो उसी तरीके से यहाँ पर भी कुछ इस प्रकार से ही होता है। जो मॉडुलस है उसकी जो एक तरीके से हम बोल सकते हैं जो प्रीसीडेंस है वो ज़्यादा होती है प्लस से, ठीक है। जो मॉडुलस है अगर वो किसी एक्सप्रेशन में आ जाए और प्लस भी अगर उसी एक्सप्रेशन में होता है तो पहले हम मॉडुलस वाले को सॉल्व करेंगे, प्लस वाला बाद में सॉल्व होगा। तो मॉडुलस वाले को सॉल्व करें तो अगर मैं इसमें बात करूं तो इतना पोर्शन मुझे क्या देगा, इतना सॉल्व का होके eight mod two, two four the eight, remainder कितना बचा ज़ीरो, तो इसने दिया ज़ीरो, तो ऐसा बना फोर प्लस ज़ीरो, तो चार में ज़ीरो को ऐड कर लो, कितना आंसर आता है, चार आता है। तो सही ऑप्शन क्या है, सी। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही बताया। तो सही आंसर है सी वाला जो है फोर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सोलहवें क्वेश्चन पे आते हैं। बोला है implicit type conversion is also known as. Implicit का मतलब होता है जो अपने आप से हो जाए।
चार ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पर, automatic type conversion, widening, type promotion, और इसका सही आंसर है ऑल ऑफ these. यहाँ पर इन्होंने एक ऑप्शन छोड़ दिया है, हम इसको एक और चीज़ बोलते हैं इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन को, उसका नाम है कोअर्जन, स्पेलिंग है C O E R C I O N, ठीक है। तो तुम ये पांच नामों से, मतलब इन चार नामों से हम इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन को बुला सकते हैं, ठीक है। तो बात समझ में आ रही है, आ रही होगी। वीडियो अच्छी लगी है, अरे लगी होगी तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, कमेंट करके बताना मुझे कैसी लगी है। जल्दी मिलता हूँ अगली वीडियो में, और कोई सजेशन है तो वो भी बता देना। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.